सात दिन तक रोज़ाना इस DIY face wash को अपने चेहरे पर लगा कर देखो, आपके चेहरे की खोई हुई रंगत लौट आएगी और धीरे धीरे करके आपके चेहरे के जितने भी दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, अनइवन स्किन टोन है, वो गायब होना शुरू हो जाएंगे। इस फेस वॉश को बनाना बहुत ही आसान है, सिंपल सी चीज़ें ली हैं जो आपके किचन में आपको आराम से मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लूँगी आपका, फटाफट से वीडियो को देख लेते हैं। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। इस DIY face wash को बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चम्मच के करीब बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। बेसन जो है इससे अच्छा और इससे सस्ता नेचुरल क्लेंजर तो आपको मिल ही नहीं सकता। इतना ज़बरदस्त आपको रिजल्ट मिलेगा ना कि आप खुश हो जाएंगे देखकर। यकीन मानिए दोस्तों, मेरे कहने पर इस तरीके से एक बार अपने चेहरे को धो करके देखिए, आप इस DIY face wash के फ़ैन हो जाएंगे। अब बेसन के साथ आपको मिलाना है अपना कोई भी फेवरेट क्लेंजर या फेस वॉश। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच के करीब फेस वॉश डाल रही हूँ दोस्तों। अब यहाँ पर आपको करीब दो चम्मच नींबू का रस मिलाना है। अब इसमें हम मिक्स करेंगे कच्चे दूध को। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं कच्चे दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास कच्चा दूध है तो ठीक, नहीं है तो आप उबला हुआ दूध ठंडा करके भी ले सकते हैं। कच्चे दूध का ऑप्शन बहुत अच्छा है इस बरसात के मौसम में। थोड़ा थोड़ा करके मैं यहाँ पर कच्चे दूध को मिला रही हूँ, क्योंकि एक साथ मिलाने पे पैक हमारा पतला हो सकता है। खूब अच्छे से आपको मिलाना है, कोई लम्स इसमें नहीं होने चाहिए। और जैसे आपको लगे कि अच्छे से पैक मिल चुका है, अब आपको इसमें मिलाना है हनी। तो आधा छोटा चम्मच आपको हनी मिलाना है यहाँ पर। हनी जो है आपके चेहरे को मॉइस्चराइज कर आपके चेहरे को ग्लोइंग बनाता है। ये जो DIY face wash है दोस्तों, हर कोई इसका इस्तेमाल कर सकता है। आपकी Skin चाहे ऑयली हो, ड्राई हो, कॉम्बिनेशन हो या नॉर्मल हो, हर स्किन टाइप वाला इसको यूज़ कर सकता है। चाहे आप लड़का हो चाहे लड़की हो, हर कोई चाहता है कि हमारी Skin अच्छी लगे, सुंदर लगे। तो आप जो यहाँ पर लड़का लड़की हर कोई इसको इस्तेमाल कर सकता है। बस आपको अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लेना है। कोई मेकअप, धूल मिट्टी, पसीना आपके चेहरे पर नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पर फेस मेरा पूरा अच्छे से क्लीन है, क्लीन है और मैं अब इस फेस वॉश को अपने चेहरे पर लगाऊंगी। जैसे आप नॉर्मली फेस वॉश से अपने फेस को धोते हैं ना, बस उसी तरीके से आपको अपने चेहरे को इससे धोना है। अर्ली मॉर्निंग जैसे आप उठते हैं ना, वैसे आप फेस को धोते हैं ना, बस इस फेस वॉश से अपने फेस को आप धोइए। थोड़ा सा मैं पानी ले रही हूँ और पानी से मैं अपने पूरे फेस को अच्छे से गीला कर लूँगी, उसके बाद इसको मैं अप्लाई करूँगी। दोस्तों इसमें हमने बेसन डाला है, इसमें हमने फेस वॉश डाला है, इसमें हमने काफ़ी हनी वगैरह डाला है और नींबू जो डाला है, जिससे कि आपकी Skin बिल्कुल चमचमा उठेगी, आपकी Skin एकदम ग्लोइंग बनेगी। आपके चेहरे को ना डीप क्लेंस करने का ये काम करते हैं। ऑयल ज़्यादा है तो एक्सेस ऑयल भी ये रिमूव करती है। जैसे फेस वॉश लगाते हैं उसी तरीके से फेस को वॉश करके अपने फेस को अच्छे से नॉर्मल वाटर से धो लेना है। ये जो बरसात का मौसम है ना दोस्तों, इस वजह से हमारी Skin काफ़ी ज़्यादा ऑयली हो जाती है, पिंपल्स आने लगते हैं। तो इस फेस वॉश से यदि रोज़ाना आप अपने चेहरे को वॉश करते हैं तो आपका चेहरा बिल्कुल भी ऑयली नहीं होने पाएगा, पिंपल्स भी नहीं आएंगे, पिंपल्स के दाग धब्बे निशान भी नहीं रहेंगे।
तो यहाँ पर देखिए नॉर्मल पानी से मैं अपने चेहरे को वॉश करके आपको बता रही हूँ। रोज़ाना सुबह शाम इससे धोएंगे ना अपने चेहरे को आप, तो आपको मन चाहा रिजल्ट मिलेगा दोस्तों, यकीन मानिए, करके देखिए। और बचा हुआ फेस वॉश है उसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। और मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको मेरा ये DIY face wash कैसा लगा। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।